आज जंगल में सभी पशु पक्षी बहुत खुश थे। आज रक्षाबंधन था, लेकिन उसी जंगल के एक पेड़ पर एक छोटे से घोंसले में रहने वाली सोनी चिड़िया बहुत उदास थी। वह रो रही थी। उसकी सहेली पंखुरी वहां आती है।
अरे सोनी, क्या हुआ? तुम रो क्यों रही हो? तुम नहीं गई अपने कालू भैया को राखी बांधने?
क्या बताऊं बहन, पिछली बार गई थी, भैया भाभी का व्यवहार अच्छा नहीं था। उन्हें लगता है मैं वहाँ कुछ लेने ही जाती हूँ। माना कि मैं गरीब हूँ, लेकिन वहाँ तो मुझे भाई का प्यार खींच ले जाता था।
कोई बात नहीं बहन, तू दुखी मत हो। देख, मेरा तो कोई भाई ही नहीं है। चल, हम एक दूसरे को राखी बांध लेते हैं।
उधर कालू कौवा के घर।
अरे गौरी, चलो, तुम्हारे भाई के घर भी तो जाना है, जल्दी निकल लेते हैं, कभी सोनी ना आ जाए।
अरे आप चिंता मत करो, पिछली बार बेइज्जती करके भगाया था उसको, इस बार नहीं आएगी वो। चलो चलते हैं।
भाई के घोंसले में पहुंचकर दरवाजा खटखटाते हैं। दरवाजा मिट्ठू तोता खोलता है।
अरे मिट्ठू भाई, आप यहाँ? मेरे भैया कहाँ गए? ये घोंसला तो उन्हीं का था ना?
अरे गौरी बहन, तुझे नहीं पता, तुम्हारे भाई को तो बहुत पैसा मिला है, अब वो बहुत अमीर हो गया है। उसने ये घोंसला मुझे बेच दिया और दूसरे जंगल में एक बड़ा घोंसला खरीद लिया है। तुम्हें नहीं बुलाया उसने अपने घर।
अच्छा, मुझे तो पता ही नहीं, कहाँ है उनका घर?
ये तो नहीं पता, बस इतना पता है कि वो बड़ा सा जंगल है ना, जहां अमीर पक्षी रहते हैं, वहीं लिया है उसने अपना नया बड़ा सा घर।
कालू और गौरी अपने भाई को ढूंढते हुए उस दूसरे जंगल में चले जाते हैं। वहां वो अपने भाई का घर ढूंढ लेती है।
अरे गौरी, तुम यहाँ? तुम्हें मेरे घर का पता किसने बताया?
वो मैं ढूंढते हुए आ गई। वाह भैया, बहुत बड़ा घर ले लिया है आपने तो, मुझे बताया भी नहीं।
अरे कौन आया है? गौरी, तुम यहाँ कैसे?
भाभी, मेरी प्यारी भाभी, कैसी हो आप? मैं यहाँ राखी बांधने आई हूँ, देखी मेरी राखी।
अरे कितनी घटिया राखी लाई है आप। ये राखी बांधने से तो आपके भैया की बहुत बेइज्जती हो जाएगी। कम से कम सोने की राखी तो लाती। सुनो जरा, तुमने इसको यहाँ क्यों बुलाया? मैंने मना किया था ना। अब हम अमीर हो गए हैं, किसी ने इसे यहाँ देख लिया तो हमारी बहुत बेइज्जती हो जाएगी। जल्दी से इसे पैसे दो और भेजो यहाँ से। ये पैसे ही तो लेने आई होगी जब इसे पता चला होगा कि हम अमीर हो गए हैं।
ये आप क्या कह रही हो भाभी? मैं तो बस राखी बांधने आई थी, बहनें कुछ लेने नहीं आती, वो तो अपने भाई के प्यार में खींची चली आती है।
अच्छा, फिर तुम कालू जी की बहन सोनी को क्यों बेइज्जत करती हो? वो भी तो अपने भाई को प्यार करती है।
आप सही कह रही हो भाभी, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। हम अभी सोनी के घर जाएंगे। चलो जी।
ठहरो दीदी, सोनी दीदी यही है। ये सब तो बस हमने आपको सबक सिखाने को किया था। हमने सोनी दीदी को यहीं बुला लिया था।
सोनी बाहर आती है। वो रो रही थी।
सोनी दीदी, मुझे माफ कर दो, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। भाभी, आप माफी मत मांगो। चलो अब सब मिलकर रक्षाबंधन बनाते हैं। दोस्तों, बहनें अपने भाई के घर कुछ लेने की इच्छा से नहीं जाती, उसको तो अपने भाई भाभी का प्यार और थोड़ी सी इज्जत चाहिए होती है।